Suryamanas चैनल में आप सभी का स्वागत है। प्रेमचंद के उपन्यासों के बारे में हम विचार कर रहे थे। अगला उपन्यास है रंग रंगभूमि में पूंजीवादी शोषण, शासक वर्गों के अत्याचार की समस्या आदि प्रमुख विषय के रूप में बताया गया है। उपन्यास का नायक सूरदास को गांधी जी का प्रतिरूप माना जाता है। वह मातृभूमि के उद्धार के लिए वचनबद्ध है। वह आत्मबल का असली प्रतिनिधि है। प्रेमचंद का ये बहुत बड़ा उपन्यास है। इसमें प्रमुख रूप से उच्च वर्ग तथा निम्न वर्ग का ही चित्रण मिलता है। सूरदास और सोफिया इसके प्रमुख पात्र हैं। मिसेस जानसेवक पूंजीवादी व्यवस्था के प्रतिनिधि के रूप में हमारे सामने आ जाती है। औद्योगिकरण के माध्यम से पूंजीवादी शोषण का चित्रण भी इस उपन्यास में हमें मिलेंगे। धर्मों के नाम पर चलने वाले सामाजिक शोषण का प्रमुख कारण धार्मिक रूढ़ियां हैं। जीवन संग्राम में सत्याग्रह द्वारा दिव्य विजय प्रदान करने वाली निष्काम कर्म भावना तथा सुदृढ़ आत्मनिष्ठा का महत्व करने वाले इस उपन्यास में भी मानव स्वभाव के जटिल रहस्यों की अत्यंत मनोरंजक व्याख्या की है। कायाकल्प आध्यात्मिक एवं काल्पनिक उपन्यास है। फिर भी कहीं कहीं तत्कालीन समस्याओं समस्याओं का समावेश भी लेखक ने किया है। कायाकल्प में प्रेमचंद ने जन्म जन्मांतर, योगाभ्यास, कायाकल्प आदि पर प्रकाश डाला गया है। तहसीलदार मुंशी वज्रधर सिंह के पुत्र चक्रधर जो एम ए पास थे, इसका मुख्य पात्र है। नौकरी पसंद न करने वाला वह पिता के दबाव के कारण ठाकुर हरिसेवक सिंह की कन्या मनोरमा को पटाता है। उसे वो चाहते भी चक्रधर का अलग आगरा जाना, वहां यशोदा नंदन के साथ हिंदू मुस्लिम दंगे को रोकना, चक्रधर का अहल्या से शादी करना आदि कई घटनाएं उपन्यास में चलती हैं। दंगों मारकाटों के साथ प्रजा पर राजा का अत्याचार भी इसमें हमें मिलेंगे। राजा के अंतपुर का यथार्थ चित्रण भी हमें इस उपन्यास में मिलेंगे। इस उपन्यास में प्रेमचंद ने राजाओं के शोषण की ओर संकेत किया है। गबन में प्रेमचंद जी मुख्यतः स्त्रियों की आडंबर प्रियता से उत्पन्न समस्याओं की ओर संकेत किया है। आभूषण के प्रति जान से अधिक प्रेम करने वाली स्त्रियां आज भी हमारे समाज में है। उपन्यास की नायिका जालपा को गहने ही सबसे अधिक प्रिय है। उसका विवाह रमानाथ से होता है। पत्नी की आभूषण प्रियता से जुटकर कई समस्याएं पैदा होती है। कार्यालय के पैसे लेकर घर से घर ले रखता है। गबन का आरोप होना, फिर रमानाथ का वहां से कलकत्ता भाग जाना, चाय की दुकान खोलना, पुलिस के पकड़े पर झूठी गवाही देना पड़ना, जोहरा नामक वेश्या के साथ रहना पड़ना, जालपा की सारी बातें जोहरा द्वारा कहना, जज के सामने सारी सच्चाइयां बता देना, सबका रिहा हो जाना, बाद में सुखी ग्राम्य जीवन बिताना, आदर्श गांव का निर्माण आदि इस उपन्यास के मुख्य बिंदु है। मध्य वर्ग का यथार्थ जीवन गबन में हमें मिलेंगे। साथ ही पुलिस के कारनामों का पर्दाफाश भी पूरा का पूरा इसमें मिलता है। प्रेमचंद का कर्मभूमि एक प्रकार से राजनैतिक उपन्यास है। हमारे राष्ट्र के निर्माण में दलितों, गरीब किसानों और मजदूरों की दुरवस्था के सुधार का प्रश्न कितना महत्वपूर्ण है, इसका उत्तर हमें इस उपन्यास देंगे। अमरकांत का पुत्र है समरकांत। समरकांत बड़ा व्यापारी है। अमरकांत का सुखदा से शादी, उसका राजनैतिक सामाजिक कार्यों में भाग लेना, म्युनिसिपालिटी का सदस्य बनना, चमारों के गांव में सुधार का काम करना, पाठशाला खुलवाना, अछूत समस्या, संघर्ष, गिरफ्तारी जैसे ढेर सारे घटनाएं इस उपन्यास में हमें मिलेंगे। उपन्यास में कृषक आंदोलन, सरकारी कर्मचारियों की स्वार्थता, शहर एवं गांव की समस्याएं आदि का सुंदर चित्रण किया गया है। गोदान प्रेमचंद का पूर्ण उपन्यास है। इसमें मुख्य रूप से किसानों की समस्याओं का वर्णन है। एक प्रकार से भारतीय किसानों का दर्दनाक महाकाव्य है गोदान। इसमें अनेक परिवारों की कथा है जो एक विराट सामाजिक परिवेश का निर्माण करती है। किसानों की आर्थिक विषमता, अशिक्षा, धर्म भीरुता, झूठी मर्यादा, नौकरशाही, पुलिस का शोषण जैसे ढेर सारी समस्याएं गोदान में हमें मिलेंगे। होरी इस उपन्यास का मुख्य पात्र है। वह एक मामूली किसान है। जमींदार, महाजन, पुरोहित, पटवारी सब उसका शोषण करना चाहता। जीवन भर एक गाय को खरीदने की लालसा लिए रहने पर भी वो कभी पूर्ण नहीं होती है। ऋण के चक्रव्यूह में वह जकड़ा जाता है। होरी के दुखों का कोई अंत नहीं। पत्नी धनिया, बेटा गोबर भी अपनी असलियत के साथ उपन्यास में प्रस्तुत किया गया है। साथ ही गरीबों के खून चूसने वाले जमींदारों व महाजनों की लंबी कतार भी हमें इस उपन्यास में मिलेंगे। प्रेमचंद जी के सभी उपन्यास आज भी प्रासंगिक हैं। उसकी समस्याएं जितनी पुरानी हैं उससे अधिक वर्तमान भी।